दोस्तों, सन उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आजाद तो हो गया था, लेकिन ये आजादी भारत को पाकिस्तान से अलग होने की कीमत पर मिली थी। पाकिस्तान तो हिंदुस्तान से अलग हो गया, लेकिन पाकिस्तान की नापाक मांग कश्मीर भारत का ताज बना रहा। कई सालों तक पाकिस्तान ने कश्मीर को हथियाने की कोशिश की, लेकिन वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में उसे ऐसी मार खानी पड़ी कि उसने दोबारा कभी भारत की तरफ मुड़कर भी नहीं देखा। कारगिल युद्ध भारत और पाकिस्तान के बीच हुए एक महत्वपूर्ण युद्ध माना जाता है, जो भारतीय सैनिकों की वीरता के लिए हमेशा हमारी दिलों में जिंदा रहेगा, जिसके लिए हर साल हम छब्बीस जुलाई को kargil vijaydiwas के रूप में मनाते हैं। युद्ध की शुरुआत पाकिस्तान ने की थी। तीन मई उन्नीस सौ निन्यानवे को युद्ध शुरू हुआ था और भारत ने युद्ध का अंत छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को करीब तीन महीने बाद किया। इस युद्ध को हर भारतवासी गर्व के साथ हर साल याद करता है। आज के इस वीडियो में हम भारतीय सेना के सूरवीर जवानों के बलिदान की कहानी बताने जा रहे हैं, तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहें। भारतीय सेना ने कारगिल युद्ध में करीब अठारह हजार फीट की ऊंचाई पर पाकिस्तानी सेना को मात देकर अपना तिरंगा लहराया था। युद्ध में भारत व पाकिस्तान दोनों तरफ के जवानों की शहादत हुई। भारत ने करीब पाँच सौ सत्ताईस सैनिकों को खोया और एक हजार तीन सौ से ज्यादा सैनिक घायल हुए, जबकि पाकिस्तान के अनुसार उनके तीन सौ सत्तावन सैनिक इस युद्ध में मारे गए थे। वहीं छह सौ पैंसठ से ज्यादा सैनिक घायल हुए थे। इसकी जानकारी पाकिस्तानी सेना के वेबसाइट ने दी थी। लेकिन भारत ने पाकिस्तानी सैनिकों के मारे जाने की एक एक रिपोर्ट पेश की थी, जिसमें कहा गया था कि पाकिस्तान के करीब बारह सौ सैनिकों की इस युद्ध में मौत हुई है। पाकिस्तान के दो सौ सैनिकों को तो भारत में ही दफना दिया गया था। हालांकि पाकिस्तान इस रिपोर्ट को हमेशा नकारता रहा है। इस युद्ध में पाकिस्तानी सेना के करीब पाँच हजार सैनिकों ने अंतर्राष्ट्रीय कानून का उल्लंघन करते हुए तीन मई उन्नीस सौ निन्यानवे को कारगिल के ऊंची पहाड़ियों पर कब्जा कर लिया था। इस बात की सूचना भारतीय सेना को एक चरवाहे ने दी थी कि पाकिस्तान ने कारगिल पर कब्जा कर लिया है, और जब भारतीय सेना वहां पेट्रोलिंग करने गई तो उन्हें पकड़ लिया गया और पांच जवानों की हत्या कर दी गई। साथ ही पाकिस्तानी सेना ने भारतीय पोस्ट को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया था। भारतीय सेना ने इस बात की जानकारी जब सरकार को दी तो सेना को पाकिस्तानी सैनिकों को खदेड़ने का आदेश दिया गया। इस दौरान सेना ने ऑपरेशन विजय के तहत कार्रवाई की। भारतीय वायुसेना की ओर से पाकिस्तान को खदेड़ने के लिए मिग सत्ताईस व मिग उनतीस का इस्तेमाल किया गया। इस अभियान में लेफ्टिनेंट नचिकेता को पाकिस्तान ने बंदी बना लिया। पाकिस्तान ने जहां कब्जा किया था उन ठिकानों पर भारतीय वायुसेना ने बमबारी किया। इस दौरान आर सतहत्तर मिसाइलों के जरिए हमला किया गया। पाकिस्तान ने भारत के एक विमान मिग सत्ताईस को मार गिराया था, जिसमें हमारे चार फौजी शहीद हो गए थे। पाँच जून को भारतीय सेना ने पाक रेंजर्स द्वारा कब्जा किए जाने की सूचना भारतीय मीडिया को दी।
भारत के अखबारों में इस खबर ने तहलका मचा दिया। छह जून से भारतीय सेना ने पूरी ताकत से पाकिस्तान पर हमला करने का मन बना लिया। नौ जून को बाल्टिक की दो चौकियों पर भारत ने तिरंगा फहराया। ग्यारह जून को भारत ने जनरल परवेज मुशर्रफ और पाकिस्तानी सेना के अध्यक्ष जनरल अजीज खान के बातचीत का ऑडियो रिकॉर्डिंग पूरी दुनिया के सामने जारी किया और बताया कि इस नापाक हरकत में पाकिस्तानी सेना का ही हाथ है। तेरह जून को भारतीय सेना ने ड्रास सेक्टर में टोलिंग पोस्ट पर पाकिस्तानी सेना को खदेड़कर तिरंगा फहराया। पंद्रह जून को भारत पाकिस्तान के युद्ध में अमेरिका को हस्तक्षेप करना पड़ा। अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने परवेज मुशर्रफ से फोन पर कहा कि अपनी सेना को कारगिल सेक्टर से जल्दी पीछे हटा ले। उनतीस जून को भारतीय सेना के सूरवीरों ने tiger hill के पास की दो पोस्ट पर फिर से तिरंगा लहराया। ये पोस्ट भारतीय नजरिए से काफी महत्वपूर्ण थी, इसलिए इसे जल्दी कब्जे में लिया गया। इन दोनों पोस्टों का कोड नेम पाँच जीरो छह जीरो और पाँच एक शून्य जीरो है। भारतीय सेना ने पाकिस्तान का मनोबल पूरी तरह से तोड़कर रख दिया था। दो जुलाई के दिन भारतीय सेना के जवानों ने कारगिल को तीनों तरफ से घेर लिया। दोनों देशों के तरफ से खूब गोलीबारी और बमबारी हुई। कई सैनिक भी शहीद हुए। हालांकि अंत में tiger hill पर भारत ने ही तिरंगा लहराया। भारत ने धीरे धीरे सभी पोस्टों पर कब्जा जमा लिया और अमेरिका को इस बात की सूचना दी। तत्कालीन प्रधानमंत्री atalbihari vajpaaye ने देश की जनता से ऑपरेशन विजय की जीत की घोषणा की। बाद में जवानों की शहादत के याद के तौर पर छब्बीस जुलाई को हर साल kargil vijaydiwas के रूप में मनाने का घोषणा किया। दूसरे विश्व युद्ध के बाद कारगिल युद्ध को ही इतिहास का सबसे भयानक युद्ध माना जाता है, क्योंकि इस युद्ध में भारी मात्रा में विस्फोटक, रॉकेट, मिसाइल, तोप और मोर्टार का इस्तेमाल किया गया था। सेना के अधिकारियों के अनुसार kargil war में करीब ढाई लाख गोले, पाँच हजार बम और तीन सौ से अधिक मोर्टार दागे गए थे। बताया जाता है कि कारगिल लड़ाई के सत्रह दिनों तक हर दिन प्रति मिनट एक दफा फायर जरूर किया जाता था, इसलिए इस युद्ध को दूसरे विश्व युद्ध के साथ तुलना किया जाता है। दोस्तों, स्वतंत्रता का अपना ही मूल्य होता है जो वीरों के खून से चुकाया जाता है। कारगिल युद्ध में हमारे लगभग पाँच सौ से ज्यादा वीर योद्धा शहीद हुए थे और तेरह सौ से ज्यादा घायल हो गए। इनमें से ज्यादातर वो नौजवान थे जिन्होंने अपने जीवन के तीस वर्ष भी नहीं देखे थे। इन शहीदों ने भारतीय सेना के शौर्य एवं बलिदान सर्वोच्च परंपरा की निर्वाह किया, जिसकी सौगंध हर सिपाही तिरंगे के समक्ष लेता है। ऐसे में इन वीर सिपाहियों के लिए एक लाइक और कमेंट में जय हिंद तो बनता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप हमसे इंस्टाग्राम और फेसबुक में जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक में जरूर फॉलो करें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो आप अभी SUBSCRIBE कर ले, साथ ही बगल में जो बेल आइकन है उसे भी ऑल में क्लिक कर ले, ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, SUBSCRIBE करें और इस घंटे को बजाएं ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।